उदाहरण में मैंने आपको बताया, पर्वत है, पठार है, पहाड़ है, पहाड़ियां हैं, झीलें हैं, नदियां हैं, समुद्र है, महासागर है, जिसको अपन कहते हैं महाद्वीप है। ये सभी चीजें किसमें आती है? स्थल रूपों के अंतर्गत आती है। तो मैं यहाँ पर पहले स्थल रूप की परिभाषा की बात कर लेता हूँ, आप लिखिएगा साथ में। आ, मैं लिखता हूँ यहाँ पर परिभाषा कि स्थल रूप वास्तव में होता क्या है। देखिए, लिखिए परिभाषा। पृथ्वी पृथ्वी के वे सभी स्थान, स्थान कौन कौन से? जो या तो ऊंचाई पर है या गर्तनुमा है, या गर्तनुमा, गर्तनुमा या गर्तनुमा है, यानी गर्त का मतलब होता है गड्ढा, जैसे झीलें हो गई है ना, बड़े बड़े तालाब हो गए, नदियां हो गई, उनकी बात हो रही है, तो गर्तनुमा है, ऊंचाई पर है, पहाड़ है, पठार है, और समतल भूमि, समतल भूमि आदि को क्या कहा जाता है? स्थल रूप कहा जाता है, स्थल रूप कहा जाता है। इन सभी को क्या कहा जाता है? स्थल रूप कहा जाता है, स्थलाकृतियां कही कही जाती है। ये सभी क्या है? स्थलाकृतियां हैं। मैं उदाहरण लिख देता हूं, जैसे जैसे पर्वत, पठार, मैदान, पहाड़ी, पर्वत, पठार, मैदान, पहाड़ी, या आप कह सकते हो महासागर, या आप कह सकते हो महाद्वीप। उदाहरण लिखे तो कई सारे मैं और लिख देता हूं, चलो साथ में। झील, नदियां, झील हो गई, नदियां हो गई, पठार नहीं लिखा क्या, पठार आदि। ये सभी के सभी क्या होते हैं? ये स्थल रूप है। पृथ्वी के ऊपर विभिन्न प्रकार की आकृतियां जो पाई जा रही है ना, इन्हीं को कहा जाता है स्थल रूप। इन्हीं सबको क्या कहा जाता है? स्थल रूप कहा जाता है। तो ये आप अपनी कॉपी में उतार लीजिएगा, हालांकि कोई विशेष बात नहीं है, आप डायरेक्ट भी याद रख सकते हैं। नेक्स्ट बात करता हूं कि ये जो विभिन्न स्थल रूप है, इनका निर्माण कैसे होता है, इनका निर्माण कैसे होता है। देखो, स्थल रूपों के निर्माण की दो प्रक्रिया होती है। पहले मैं बात कर लेता हूँ, स्थल रूप के निर्माण की दो प्रक्रिया होती है। एक होती है आंतरिक प्रक्रिया, दूसरी होती है बाह्य प्रक्रिया। आंतरिक प्रक्रिया और बाह्य प्रक्रिया। अब आंतरिक और बाह्य कैसे? आंतरिक का मतलब होता है पृथ्वी के अंदर किसी क्रिया के कारण अगर बाहर पृथ्वी के ऊपर स्थलाकृतियों का निर्माण हो रहा है, स्थल रूपों का निर्माण हो रहा है, तो उन्हें हम कहेंगे कि ये क्या है, बाह्य सॉरी आंतरिक प्रक्रिया है। और यदि पृथ्वी के ऊपर बाह्य कारकों के द्वारा, बाह्य कारकों के द्वारा किस प्रकार से, या तो अपरदन से हो सकता है या निक्षेपण से हो सकता है। अपरदन या निक्षेपण के द्वारा अगर किसी स्थलाकृति का निर्माण होता है तो उसे हम कौन सा कारक कहेंगे या कौन सी प्रक्रिया कहेंगे? बाह्य प्रक्रिया, एक्सटर्नल। और आंतरिक मैं यहाँ पे लिख देता हूं, दो प्रक्रियाएं। देखिए, पहली जैसे मैं यहाँ लिखता हूं स्थलाकृतियों का निर्माण या निर्माण की प्रक्रिया, स्थलाकृतियों के निर्माण की प्रक्रिया। अब ध्यान दीजिएगा, दो प्रक्रियाएं होती है। पहली प्रक्रिया होती है आंतरिक, आंतरिक प्रक्रिया, जिसे कहा जाता है इंटरनल प्रोसेस। कौन सा? Internal process. अब ये आंतरिक प्रक्रिया के द्वारा इसका अर्थ ये है कि पृथ्वी, पृथ्वी की, पृथ्वी के आंतरिक भाग में, पृथ्वी के आंतरिक भाग में गति के, गति के कारण यदि गति के कारण स्थलाकृतियों का निर्माण, स्थलाकृतियों का निर्माण, निर्माण होना। अर्थात कहने का मतलब यह है कि पृथ्वी के अंदर, आपको पता है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में, बिल्कुल सेंटर वाले भाग में देखा जाए तो धातुएं हैं वो गलित अवस्था में है, है ना। तो उन धातुओं की गलित अवस्था में इस कारण से आंतरिक भाग में सदैव गति होती रहती है। जहां पर हम अभी खड़े हैं ये भाग भी गति कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि आंतरिक भाग में गति हो रही है। आंतरिक भाग में गति होने के कारण बाह्य भाग क्या हो जाते हैं, कहीं ऊपर कहीं नीचे। तो इस कारण से जो स्थलाकृतियों का निर्माण होता है, जिन स्थल रूपों का निर्माण होता है, तो उसमें कौन सी प्रक्रिया अपनाई जा रही है? आंतरिक प्रक्रिया। पृथ्वी के अंदर जो हो रही है वो प्रक्रिया कौन सी? आंतरिक प्रक्रिया। और दूसरी, दूसरी प्रक्रिया कौन सी? दूसरी है बाह्य, बाह्य प्रक्रिया। अब बाह्य प्रक्रिया यानी एक्सटर्नल प्रोसेस, एक्सटर्नल प्रोसेस कैसे? पृथ्वी के बाहर। बाह्य प्रक्रिया का मतलब एक्सटर्नल पृथ्वी के बाहर, मतलब पृथ्वी के अंदर नहीं होगा, बाहर होने वाले परिवर्तन। अब ये परिवर्तन कौन कौन से होते हैं उनकी बात करूंगा। से हाँ, हाँ, स्थल रूपों का निर्माण, स्थल रूपों, हाँ सॉरी मैंने गलत लिख दिया है, स्थल रूपों का निर्माण। तो ये दो प्रक्रियाएं हैं। अब ये बाह्य जो है कारक कौन कौन से हैं, बाह्य कारक कौन कौन से हैं जो स्थल रूपों का निर्माण कर रहे हैं, जिन कारकों से स्थल रूपों का निर्माण हो, दो कारक है। दो कारक कौन कौन से हैं या दो प्रक्रियाएं कौन कौन सी है ना। बाह्य प्रक्रिया में दो चीजें शामिल होती है, दो चीजें कौन कौन सी शामिल होती है, अपरदन, अपरदन और निक्षेपण, अपरदन और निक्षेपण। इन दो प्रक्रियाओं के कारण क्या होता है, स्थल रूप का निर्माण होता है। अब देखिए कैसे, अपरदन का मतलब तो आप जानते हैं, ये अपरदन किसका है, मिट्टी यानी मृदा का अपरदन है। जैसे मान लो कोई स्थलाकृति यानी पहाड़ पठार कोई पहले से बना हुआ है, अब अगर उस पर कोई नदी बहती है, है ना, उस पर बड़ी बड़ी चट्टानें हैं। अब क्या होता है, अगर नदी बहती है तो नदी अपने साथ में मिट्टी को बहा कर ले जाएगी और ये मिट्टी नीचे वाले भाग में, उस पहाड़ या पठार के नीचे वाले हिस्से में, तलहटी वाले हिस्से में इस मिट्टी को जमा कर देगी। इससे नई स्थलाकृति यानी मैदान का निर्माण होगा, नदियों से मैदानों का निर्माण होता है। इसी प्रकार से आ, जल से अपरदन हो रहा है तो उसी प्रकार से हवा से भी अपरदन होता है, हवाएं आंधी आंधियां चलती है, इससे भी क्या होता है, मिट्टी उड़ती है, पत्थर जो है वो घिसते हैं, है ना। धीरे धीरे जो आकृति पहले बनी हुई है पुराने समय में, वो धीरे धीरे उनका रूप परिवर्तित होता रहता है और नई चीज़ का निर्माण होता है, तो नई स्थलाकृति का निर्माण हो रहा है। ये किस प्रकार से हो रहा है, अपरदन से हो रहा है, है ना। अभी अपरदन हुआ यानी कटा हुआ और जो जी जो मिट्टी है वो कहीं और जाकर और जगह जाकर जम जाती है, तो ये क्या है, उसका निक्षेपण। निक्षेपण का मतलब होता है जमना और अपरदन का मतलब होता है कट के जाना। तो दो बातें समझ में आ गई। ये अपरदन किस किस से हो सकता है, ये वायु से हो सकता है, ये जल से हो सकता है, और तीसरा किससे हो सकता है, बर्फ से हो सकता है।
जैसे अपना हिमालय है, हिमालय से भी बर्फ जो है उसके जो बड़े बड़े पिंड हैं बर्फ के, वो पिघल कर नीचे आ जाते हैं, नई स्थलाकृति का निर्माण हो जाता है। इस प्रकार से क्या होता है, अपरदन और निक्षेपण, कटना और जमा होना, अपरदन और निक्षेपण। इसके कारण क्या होता है, अगर स्थलाकृति का निर्माण होता है तो वो प्रक्रिया कोई कौन सी है, बाह्य प्रक्रिया है। और अगर आंतरिक भाग में गति के कारण, क्योंकि पृथ्वी के जो अभी ऊपर जो जो भाग है ना, जिस पर अपन जैसे एशिया महाद्वीप है, अफ्रीका महाद्वीप है, ये सारे जो महाद्वीप है, ये महाद्वीप गति कर रहे हैं, हमें महसूस नहीं होता है। ये महाद्वीप सारे चीजें गति कर रहे हैं, हमें महसूस नहीं होता है, है ना। तो ये गति इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आंतरिक भाग में गति हो रही है। ये गति इतनी धीमी होती है कि हम महसूस नहीं कर सकते। तो इस प्रकार से आपको समझ में आया होगा कि स्थल रूप जो होते हैं पृथ्वी पर जितने भी सारे विभिन्न आकृतियां हैं वो सब स्थल रूप है, और इनका निर्माण दो कारकों से होता है या दो प्रक्रियाओं से होता है, आंतरिक प्रक्रिया और बाह्य प्रक्रिया। आंतरिक पृथ्वी के गर्भ में होने वाली प्रक्रिया यानी गति के कारण जो स्थलाकृति बनती है, और दूसरा बाह्य प्रक्रिया यानी बाह्य कारकों जैसे अपरदन और निक्षेपण, इन दोनों के कारण जो स्थलाकृतियां बनती है, स्थल रूप बनते हैं। तो ये किस प्रक्रिया के अंतर्गत अंतर्गत आते हैं, बाह्य प्रक्रिया के अंतर्गत आता है। बात समझ में आ गई होगी आपको। चलिए मैं इसको मिटा देता हूं और आगे की बात करता हूं। स्क्रीनशॉट ले लेना आप। अब देखिए, ये तो हमने मिटा दिया है। अब इनका करते हैं वर्गीकरण, स्थल रूपों का वर्गीकरण, यानी स्थल रूप कितने प्रकार के होते हैं, स्थल रूपों का वर्गीकरण। वर्गीकरण मैं यहाँ पे लिख देता हूं वर्गीकरण, वर्गीकरण that means classification. देखिए तीन क्रमों में वर्गीकरण होता है इनका, तीन क्रमों में, कितने? तीन, प्रथम क्रम, द्वितीय क्रम और तृतीय क्रम। प्रथम क्रम, द्वितीय क्रम और तृतीय क्रम, तीन प्रकार से, है ना। अब यहाँ पर वर्गीकरण में तीनों क्रमों की बात कर लेता हूं, और जो अपना दूसरा क्रम है वो हमें पढ़ना है। यहाँ पर विशेष रूप से दूसरा क्रम जो है हमें पढ़ना है, प्रथम क्रम, द्वितीय क्रम और तृतीय क्रम। और ये किस प्रकार से होता है, है ना, वर्गीकरण के आधार पर। मैं यहाँ पे लिख दूँ, आधार लिख देता हूँ पहले कि ऊंचाई, ऊंचाई, स्थल रूप की ऊंचाई, किसकी? स्थल रूप की ऊंचाई, ऊंचाई एवं ढाल के आधार पर नंबर एक प्रथम, कौन सा नंबर एक कौन सा है? प्रथम क्रम। कौन सा क्रम? प्रथम क्रम। प्रथम क्रम की आ, के स्थल रूप, प्रथम क्रम के स्थल रूप। अब प्रथम क्रम के स्थल रूप में दो चीजें आती है। प्रथम क्रम के स्थल रूप में कितनी चीजें आती है? दो चीजें आती है। वो दो चीजें कौन सी है? एक तो महासागर और दूसरा आता है महाद्वीप। महासागर और महाद्वीप। आकार ऊंचाई के आधार पर ये देखो, ऊंचाई से तो ऊंचाई कम होती है, है ना, स्थल स्थल से यानी धरातल से ऊंचाई जो होती है इसकी कम हो, अंदर नीचे की तरफ होती है, माइनस में कह सकते हो आप। और महाद्वीप जो होते हैं ऊपर की ओर होते हैं, ऊपर उठे हुए भाग होते हैं जो कि जल में डूबे हुए नहीं है तो वो महाद्वीप होते हैं। बड़ा भूभाग होता है, बहुत बड़ा भूभाग, ये भी बहुत बड़ा भूभाग होता है, ये भी बहुत बड़ा भूभाग होता है। दूसरे क्रम में, सेकंड क्रम, द्वितीय क्रम में, अब द्वितीय क्रम में कौन कौन आता है? हाँ, स्थल रूप भी लिख देते साथ में, स्थल द्वितीय क्रम में। और द्वितीय क्रम में कौन कौन से आते हैं? ये जो मैं आपने आधार लिखा है ऊंचाई एवं ढाल के आधार पर, तो ये द्वितीय क्रम में जो ऊंचाई और ढाल के आधार पर है वो आता है आपका सबसे नंबर एक पे पर्वत। क्या आता है? पर्वत। दूसरा पठार, पर्वत पठार, और तीसरा आता है आपका मैदान। पर्वत, पठार और मैदान। और हमारे रीट के लिए ये ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि छठी की किताब में यही दिया हुआ है। इन दूसरे प्रथम क्रम के स्थल रूप और तृतीय क्रम के स्थल रूप इनकी बात नहीं कर रखी है। तृतीय क्रम के भी मैं लिख देता हूँ यहाँ पर आपकी नॉलेज के लिए। तृतीय क्रम में छोटी छोटी स्थलाकृतियाँ शामिल है या आती है। सॉरी I am mistaking बार बार। स्थलाकृतियाँ आती है, जैसे आती है जैसे झील, क्या है? झील। और मैं और भी उदाहरण दे देता हूँ, जैसे झील है, घाटी है, क्या है? झील है, घाटी है, शिखर है, प्रपात, प्रपात जल प्रपात, झरने, प्रपात, प्रपात, गोखुर या गोखरू कहते गोखुर आदि।
ये बिल्कुल छोटी छोटी आकृतियां हैं, ये तीसरे क्रम में आती है। यानी हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है? द्वितीय क्रम में पर्वत, पठार न मैदान। पर्वत, पठार न मैदान। लिख लेना, रट लेना, कुछ भी कर लेना, लेकिन यहां से एक प्रश्न हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। एक परसेंट, एक प्रश्न हंड्रेड परसेंट आएगा रीट में, एक प्रश्न। ठीक है साहब, तो इनको आप लिख लेना। हमें कौन सी पकड़ने पढ़नी है? द्वितीय क्रम में जो स्थल रूप है पर्वत, पठार और मैदान। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा किसकी? पर्वतों की। और आज का वीडियो केवल पर्वतों तक ही सीमित रहने वाला है। आगे वाले में हम पठार और मैदान दोनों की बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करना है, शेयर तो करना ही है, नहीं सब्सक्राइब आपको करना ही है। ये चीज़ें कहने की नहीं होती है, समझदार हो वैसे आप रीट की तैयारी कर रहे हो तो कर देना लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ करना। तो तृतीय क्रम में समझ में आ गया, पहले क्रम में महासागर और महाद्वीप, दूसरे क्रम में पर्वत पठार मैदान, तीसरे क्रम में झीलें नदियां आ गई, गोखरू यानी गोखुर आ गया, आपका शिखर आ गया, प्रपात आ गया, ये सारी चीजें तीसरे में। स्थल रूप के निर्माण की दो प्रक्रियाएं पड़ी, एक आंतरिक प्रक्रिया, एक बाह्य प्रक्रिया। मैं वापस रिवाइज करूंगा लास्ट में, आप एक बार मैं इसको मिटा देता हूं और हम बात करते हैं पर्वत, पर्वत की। मिटा देता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं थोड़ा साइड में लेता हूँ। चलो, तो ये तो हो गया वर्गीकरण। और नंबर एक लिखते हैं अपन पर्वत। क्या लिखते हैं? पर्वत। पर्वत। अब पर्वत होते क्या है? सबसे पहले तो सबसे पहले तो ये जानना आवश्यक है कि पर्वत होते क्या है। होते क्या है यह प्रश्न परीक्षा में नहीं आएगा, लेकिन gk के लिए हमें यह जानकारी तो होनी चाहिए वास्तव में पर्वत होता क्या है। तो पर्वत की बात करते हैं। वे स्थलाकृतियां, स्थलाकृतियां, स्थल रूप कहो चाहे स्थलाकृति कहो, एक ही बात है। तो वे स्थलाकृतियां या स्थल रूप, वे स्थलाकृतियां या, या स्थल रूप जो या जिनकी, जिनकी ऊंचाई 600 मीटर, कितने मीटर? 600 मीटर से अधिक हो, 600 मीटर से अधिक हो तथा जिनका तीव्र ढलान हो, जिनका तीव्र ढलान, तीव्र नहीं तीव्र ढलान हो। और आगे लिखता हूं तो आकृति शंक्वाकार हो, कैसी? शंक्वाकार, पर्वत कहते हैं, पर्वत कहते हैं। बात समझ में आ गई क्या? पर्वत, या ऐसे कह देते हैं, छोटी परिभाषा बनाना चाहे तो अपन ऐसे बना सकते हैं कि 600 मीटर से अधिक ऊंचाई वाली तीव्र ढलान वाली शंक्वाकार आकृतियों को मैं लिख देता हूं, 600 मीटर से अधिक, या करके लिख देते हैं, या 600 मीटर से अधिक ऊंचाई वाली तीव्र ढाल वाली तीव्र ढाल वाली शंक्वाकार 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 आकृतियों को पर्वत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पर्वत। तो आखिर पर्वत होते हैं क्या है? तो पर्वत ये होते हैं, और कैसे होते हैं? तो ऐसे होते हैं, तीव्र ढलान युक्त। कितने, कौन से ढलान युक्त? तीव्र ढलान युक्त, तीव्र ढलान युक्त। इसको इधर से मिटा देते हैं और यहाँ पर मैं एक छोटी सी स्थलाकृति और बना देता हूँ, फिर अपन बड़ी सी स्थलाकृति बना देते हैं। ये लो साहब, ये लो साहब, ये पर्वत हो गया। तीव्र ढलान होना चाहिए, आकृति शंकु के जैसी होनी। शंकु तो आपको जानते हैं कोण, मुपड़ा तो खादी नहीं खादी कभी कोण में मुपड़ा, मुपड़ा का दाना, वो इस कोण, तो ये शंकु इस प्रकार का होता है। तो शंक्वाकार आकृति होनी चाहिए, न ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? ग्रेटर देन 600 मीटर। अगर इससे कम ऊंचाई है न ऐसी आकृति है, इससे कम ऊंचाई है न ऐसी आकृति है, तो उसको पहाड़ी कहा जाएगा। इससे अगर लेस देन है, 600 से लेस देन है, 600 से लेस देन है, तो उसको कहेंगे पहाड़ी। क्या कहेंगे? पहाड़ी। बात पल्ले पड़ गई, ठीक है। पर्वत वे स्थलाकृतियां जिनकी ऊंचाई 600 मीटर से ज्यादा हो, आकृति शंक्वाकार हो और ढाल तीव्र हो, उसे हम क्या कहेंगे?
पर्वत कहेंगे। ठीक है सब, लीजिए स्क्रीनशॉट, मैं साइड में रह जाता हूँ। चलो ले लिया होगा स्क्रीनशॉट, मैं यहाँ से मिटा देता हूँ इसको। अब पर्वतों की कुछ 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 बातें करते हैं और पर्वत के बाद में हम इसको खत्म कर देंगे, इस वीडियो को खत्म कर देंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे आगे पठार और मैदान की। ठीक है, अब इनकी कुछ बातें करते जाते हैं कि पर्वतों का, पर्वतों शिखर मतलब चोटी, सबसे ऊपरी भाग, जैसे अभी अपने बनाया तो ये वाला जो भाग है ऊपरी चोटी है ना, यह छोटा चोटी, चोटी छोटी, और छोटी का मतलब है यहाँ पर पतली, पतली एवं आधार। ये ऐसे प्रश्न जो है, ये यहाँ से जो है स्टेटमेंट वाले प्रश्न बन सकते हैं, ध्यान रखना। तो इस पर्वतों का शिखर छोटा या पतला होता है और आधार, आधार चौड़ा, बड़ा या चौड़ा कर सकते हैं, बड़ा होता है। क्या होता है? पर्वतों का शिखर पतला होता है, छोटा होता है और आधार चौड़ा होता है, बड़ा होता है। ठीक है, अब देखो पर्वतों पर क्या होता है कि ऐसे पर्वत होते हैं, यहाँ पर तापमान कम होता है, यहाँ पर अगर पानी होता है तो वो जम जाता है, और इसके कारण क्या होता है कि यहाँ पर, यहाँ से नदियों का उद्गम होता है, है ना, जो बर्फ जमा रहता है फिर वो धीरे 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 पिघलता रहता है और नदी के रूप में आता है। तो यहाँ पर जमी हुई जो नदियाँ हैं पर्वतों पर, पर्वतों, अरे सॉरी, पर्वतों, पर्वतों, अरे भगवान कई वीरों, पर्वतों पर जमी हुई नदियों, पर्वतों पर जमी हुई नदियों को हिमाद्री, क्या कहेंगे? हिमाद्री कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हिमाद्री कहा जाता है। पर्वतों पर जमी हुई नदियों को हिमाद्री कहा जाता है। बात समझ में आ गई होगी आपको।
अब देखो एक नई बात क्या है कि समुद्र के अंदर भी पर्वत होते हैं। ये तो अपने धरातल से ऊपर पर्वत थे। अब बात क्या आती है कि समुद्र के अंदर भी पर्वत होते हैं। महासागरों, जिसको अपन समुद्र कहते हैं, में भी पर्वत पाए जाते हैं। और इसका उदाहरण की बात करें तो प्रशांत महासागर में एक पर्वत है और उस पर्वत का नाम क्या है? मोनाली। क्या नाम है? मोनाली। मोनाली या मोनाकी पर्वत। मोनाकी पर्वत जो है वो प्रशांत महासागर में है, जिसकी ऊंचाई एक हजार दो सौ पाँच मीटर है। सॉरी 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 सॉरी, जिसकी ऊंचाई दस हजार दो सौ पाँच मीटर। कितनी है? इसका एक एग्जाम्पल लिख देता हूं, मोनाकी पर्वत, प्रशांत महासागर, और ऊंचाई कितनी है इसकी? दस हजार दो सौ पाँच मीटर। कितनी है? दस हजार दो सौ पाँच मीटर। मतलब कहने का अर्थ ये है कि ये माउंट एवरेस्ट से भी और ऊंची है, लेकिन यह महासागर में है। कहाँ पर है? महासागर के अंदर। बात समझ में आ गई। और भी बात करें तो पर्वत जो होते हैं यहाँ पर न तो हम निवास कर सकते हैं, न ही यहाँ पर कर सकते हैं, और किसी किसी से ये नहीं कर सकते, इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि पर्वत एक तो तीव्र ढालनुमा जगह, यहाँ पर रहना मुश्किल होता है, जीवन यापन करना मुश्किल होता है। ठहरे कैसे? कहीं बैठे गुड़क के नीचे आ जाए तो खरियावर हो जाए, हो जाए नहीं हो जाए, हाँ चकिया बढ़ जाए, तो यहाँ पर जीवन यापन नहीं किया जा सकता। और दूसरी की कृषि भी नहीं कर सकते, कृषि के लिए समतल भूमि की आवश्यकता होती है। अब यहाँ ऐसी तीव्र ढाल वाली जगह पर कृषि कैसे जो है भूमि का कृषि करें? सीढ़ी नुमा कृषि करें तो भी नहीं हो सकती तीव्र ढाल वाली जगह पे तो, है ना। तो ये एक चीज और है कि यहाँ पर कृषि और जीवन यापन या निवास नहीं हो सकता। कृषि और आवास नहीं किया जा सकता, कृषि और आवास नहीं किया जा सकता। और आवास में समस्या, एक समस्या और ये भी है कि यहाँ की जो जलवायु बहुत कठोर होती है, है ना, बहुत सर, अ, सर्दी वाली हो सकती है, बहुत गर्मी वाली हो सकती है। इस प्रकार से तो यहाँ पर आवास करना थोड़ा मुश्किल होता है। और एक चीज़ और है, कि अगर पर्वत एक ही रेखा में कई पर्वत है, एक श्रृंखला में है, तो अगर पर्वत श्रृंखला में उपस्थित है चेन के रूप में, ये पर्वत है उसके साथ आगे ये पर्वत है, पीछे उसके आगे ये पर्वत है, इस तरफ ये पर्वत है, एक श्रृंखला बन जाए तो उसे हम क्या कहते हैं? पर्वत श्रृंखला। श्रृंखला में उपस्थित पर्वतों को, है ना, या पर्वत ऐसे कहते हैं, पर्वतों की श्रृंखला को पर्वत श्रृंखला कहा जाता है। यानी एक क्रम में ऐसे लिखता हूं, एक व्यवस्थित, व्यवस्थित, व्यवस्थित क्रम में उपस्थित पर्वतों को पर्वत श्रृंखला, श्रृंखला कहा जाता है। पर्वत श्रृंखला कह दो या पर्वतमाला कह दो, एक ही बात है। पर्वत श्रृंखला या पर्वतमाला कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से प्रश्न बढ़ने की संभावना बहुत अधिक है। I am P कौन सा? जो पानी यानी महासागर में पाया जाने वाला पर्वत है, मोनाकी पर्वत है, जो प्रशांत महासागर में, किसमें, कौन से महासागर में है? प्रशांत महासागर में। इसकी जो है ऊंचाई क्या है? ऊंचाई 10,205 मीटर है। जबकि आपने जो है माउंट एवरेस्ट 8,848 मीटर ही है ना, 8,848 ही है शायद, मैं सही बोल रहा हूँ, है ना, तो उससे भी ज्यादा है तो 8,848, 205, इसका मतलब ये कह सकते हैं कि 1400 मीटर ज्यादा बड़ी, 1400 मीटर बड़ी है। कौन सी बड़ी नहीं, बड़ा है पर्वत है मोनाकी पर्वत। ठीक है, ठीक है साहब, मैं कुछ पर्वतों के उदाहरण लिखता हूं, जैसे हिमालय में एशिया, हिमालय पर्वत एशिया महाद्वीप में आता है, अल्पस पर्वत यूरोप में आता है, और दक्षिणी अमेरिका में कौन सा आता है? एंडीज पर्वत। हिमालय अब पर्वतों के उदाहरण जैसे आ, कौन सा था एशिया में? हिमालय, हिमालय पर्वत ये किसमें है? एशिया महाद्वीप में। अल्पस कौन सा? अल्पस, और ये अल्प्स, अल्पस जो पर्वत है ये अपना कहां पर है? यूरोप। अल्प्स नाम तो है इसका अल्प्स, अल आदा आदा ल प स, अल्प्स पर्वत यूरोप, यूरोप, यूरोप।
और तीसरा है, तीसरे का नाम क्या है? एंडीज, एंडीज पर्वत श्रृंखला, एंडीज, एंडीज। और यह कहाँ पर है? दक्षिणी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका। अरे भगवान, दक्षिणी अमेरिका में कौन सा है? एंडीज। आल्प्स पर्वत यूरोप, हिमालय पर्वत एशिया। ये आपको सुमेलित करने के अंतर्गत अंतर्गत दिया जा सकता है प्रश्न डायरेक्ट कि निम्न को सुमेलित कीजिए, और यहाँ पर मोना की पर्वत भी दे देगा, चारों ऑप्शन ये बना देगा और सुमेलित करने के लिए दे देगा, फिर नीचे नीचे चार ऑप्शन दे देगा और फिर आपको सही आंसर टिक करने के लिए कह सकता है। तो हिमालय एशिया, आल्प्स यूरोप और एंडीज दक्षिण अमेरिका, उसके बाद में मोनाकी पर्वत प्रशांत महासागर के अंतर अंदर है और इसकी ऊंचाई है दस हजार दो सौ पाँच मीटर। किताब में लिखा हुआ है, छठी की किताब में NCERT में लिखा हुआ है। बात समझ में आ गई होगी मेरे हिसाब से। अब मैं बात कर लेता हूं पर्वतों के प्रकार की। किसकी? पर्वतों के प्रकार। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मैं इसको क्या करता हूं, मिटा देता हूं। एक बार देख लेता हूं वीडियो कितना रिकॉर्ड हुआ है। चलो मैं मिटा देता हूं इसको। याद रखना है, Himalaya Asia, Alps Europe, Andes दक्षिण अमेरिका और मोनाकी प्रशांत महासागर में दस हजार दो सौ पाँच मीटर। चलिए आगे चलते हैं। ये, ये तो बात तो समझ में आ गई, हिमाद्री क्या होती है, जमी हुई नदियां, महासागरों में भी पर्वत पाए जाते हैं, कृषि और नहीं की जा सकती, ये सारी बातें आप जा-, आ, समझ जाएंगे, अंडरस्टैंडिंग है इतनी चीज़ों। चलिए पर्वतों के प्रकार, पर्वतों के प्रकार, टाइप्स ऑफ पर्वत। नमस्कार सर। पर्वत तीन प्रकार के होते हैं। नंबर एक वलित पर्वत, दूसरा भ्रंशोल्थ पर्वत पर्वत ने तीसरा होता है महाद्वीप, महाद्वीपीय पर्वत, ए sorry sorry I am sorry, या ज्वालामुखी पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत, ये पर्वत होते हैं तीन प्रकार के, वलित, भ्रंशोत्थ और ज्वालामुखी। इनके तो नाम से स्पष्ट हो रहा है, लेकिन ये थोड़ा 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 भ्रंशोत्थ जो है अलग से दिख रहा है। वलित पर्वत है ना, दो बड़े भूभागों के टकराने से अगर किसी पर्वत का निर्माण होता है या पर्वत श्रृंखला का निर्माण होता है तो वो वलित पर्वत होता है। भ्रंशोत्थ का मतलब ये होता है कि जैसे कोई भूभाग है, वलित तो समझ में आ गया ना, भ्रंशोत्थ की बात करते हैं, जैसे कोई ये भूभाग है, बड़ा भूभाग है, अब इसका एक बड़ा भूभाग टूट गया, एक बड़ा भाग टूट गया, और ये टूट कर किस तरफ से विस्थापित हुआ, नीचे की तरफ विस्थापित हो जाए, नीचे की तरफ। अब टूटा कैसे, जैसे मान लो यहाँ से टूट गया, इस प्रकार से टूटा और ये नीचे की तरफ विस्थापित हो जाए, और नीचे की तरफ विस्थापित किस प्रकार से हो जाए, ये लो साहब नीचे की तरफ विस्थापित हो गया। तो ये भाग किस तरफ विस्थापित हुआ, नीचे। इसका मतलब ये जो भाग था, मैं इधर से इधर इसको भी काट देता हूँ और इसको थोड़ा इस प्रकार से बना देते हैं अपन, इसको मैं इस प्रकार से बना देता हूँ, ठीक है। ये लो साहब, तो ये भाग नीचे बैठा, ये भाग ऊपर रह गया, ये भाग ऊपर रह गया। अब ये जो ऊपर भाग उठ गए ये भी पर्वत का जैसे दिखेंगे, पर्वत का निर्माण करेंगे। यहाँ से पानी जो आएगा नीचे, यहाँ पर ये किनारे टूट जाएंगे, पर्वत की टाइप हो जाएगा। तो ये यहाँ पर जो ये पर्वत का निर्माण हो रहा है, इनको कौन से कहते हैं, भ्रंशोत्थ। कौन से प्रकार के, भ्रंशोत्थ प्रकार के होते हैं ये, है ना। जैसे अपन इसको इधर से ऐसे बना देते हैं, है ना, मैं ऐसे बना देता हूँ, ये लो साहब, ये लो साहब, ये ऊपर उठा हुआ भाग है। उसके बाद में, उसके बाद में एक इधर भी बना देते हैं ऐसे, ये लो, ये लो, ओके, ये इस प्रकार से ऊपर उठा हुआ भाग है। अब यहाँ पर ऐसा भाग इसके भी था, ये नीचे खिसक जाएगा, ये लो साहब। तो ये भाग नीचे बैठ गया, ये दोनों भाग ऊपर रह गए, तो बड़ा भाग टूटकर नीचे चला गया, नीचे की ओर विस्थापित हो गया। इससे अगर किसी पर्वत का निर्माण होता है तो वो भ्रंशोत्थ पर्वत होता है। और तीसरा प्रकार का है ज्वालामुखी पर्वत। कौन सा पर्वत? ज्वालामुखी पर्वत। और ज्वालामुखी पर्वत किस प्रकार के होते हैं? देखो, ज्वालामुखी पर्वत जो होते हैं ज्वालामुखी उद्गार से बनते हैं, ज्वालामुखी विस्फोट से बनते हैं, ज्वालामुखी कुछ इस प्रकार से होते हैं। देखो ये इस प्रकार से, यहाँ से क्या निकलता है? लावा बाहर निकलता है, ये लावा बाहर निकलता है, लावा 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 बाहर निकलता है, ठीक है। और धीरे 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 ये स्थलाकृति, जैसे लावा खत्म होता जाता है, ये स्थलाकृति कुछ इस प्रकार से बन जाती है। और इस प्रकार से अगर लावा के जमने से, यानी ज्वालामुखी के विस्फोट से अगर किसी पर्वत का निर्माण होता है तो वो ज्वालामुखी प्रकार का होता है। वलित दो बड़े भूभागों के टकराने से एक नीचे घुस जाएगा, एक ऊपर आ जाएगा, और इसे उबड़ खाबड़ जगह बन जाएगी, ऊपर की तरफ उड़ जाएगा एक भाग, एक नीचे घुस जाएगा, इससे वलित पर्वत जो है बनता है। भ्रंशोत्थ पर्वत है, ज्वालामुखी पर्वत है। वलित पर्वत की बात करें तो भारत में जो अरावली है, अरावली, ये विश्व की प्राचीनतम, सबसे पुरानी, प्राचीनतम कहो चाहे सबसे पुरानी कहो, वलित पर्वत श्रृंखला है। अरावली विश्व की सबसे प्राचीन वलित पर्वत श्रृंखला। अरावली विश्व की सबसे प्राचीन वलित, वलित पर्वत श्रृंखला है, ये बात ध्यान रखनी है। तो अरावली किस प्रकार का पर्वत है? तो वलित पर्वत है। अरावली किस प्रकार का है? तो वलित पर्वत है। आपसे वलित पर्वत के उदाहरण पूछ सकता है, भ्रंशोल्त पर्वत के उदाहरण पूछ सकता है, या ज्वालामुखी पर्वत के उदाहरण पूछ सकता है। मैं यहाँ पर उदाहरण लिख देता हूँ। वलित के दो तीन उदाहरण हैं, ज्वालामुखी का एक दो उदाहरण है और भ्रंशोल्त के भी एक दो उदाहरण है। देखिए जैसे वलित पर्वत में देखो अरावली अपना भारत का तो हो ही गया है, ठीक है। उसके बाद में उत्तरी अमेरिका में अपलेशियन पर्वत, उत्तरी अमेरिका अरावली ये भारत में है, अपलेशियन है ना, अपलेशियन, और ये कहाँ पर है? उत्तरी अमेरिका। ये भी वलित पर्वत है। एक और है रूस में, और रूस का है यूराल पर्वत। रूस का कौन सा है? यूराल पर, यूराल पर्वत, यूराल पर्वत रूस। ये तीनों के तीनों क्या है? ये तीनों के तीनों वलित, ये दो, ये भी दोनों वलित है, वलित, लेकिन ये दोनों इसके बाद के हैं। हालांकि है तो ये बहुत पुराने, लेकिन इसके बाद के हैं। सबसे प्राचीन किसी वलित पर्वत श्रृंखला की बात करें तो वो अपना जो है भारत का जो है अरावली पर्वत श्रृंखला है वो आएगी। राजस्थान में सबसे ज्यादा विस्तार है, आपको पता है अरावली पर्वतमाला 550 किलोमीटर, टोटल है छह सौ बाराणु है ना, छह सौ बाराणु, ठीक है साहब। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी, ये अस्सी परसेंट एक किलोमीटर, ये एट्टी परसेंट खतरा एट्टी परसेंट, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। 550 किलोमीटर राजस्थान में है। तो ये तो तीनों जो है उदाहरण किसके हुए? वलित पर्वत श्रृंखला के उदाहरण हुए। दूसरे आपके कौन से? भ्रंशोल्त पर्वत। कौन से वाले? भ्रंशोल्त पर्वत। और भ्रंशोल्त में है दो उदाहरण है आपके पास में, राइन घाटी यूरोप और वॉसजेस। कौन सा? वॉसजेस पर्वत यूरोप, दोनों यूरोप में है, राइन घाटी और वॉसजेस। इसके दोनों उदाहरण कौन से? वॉसजेस, वॉसजेस राइन घाटी, राइन घाटी, ये दोनों कहां पर है? यूरोप। ये दोनों कहां पर है? यूरोप में। और उसके बाद में ज्वालामुखी पर्वत, ये तो आप समझ गए, ज्वाला ज्वालामुखी उद्गार से जिसका निर्माण होता है तो उसको अपन ज्वालामुखी पर्वत कहते हैं, ठीक है। और जैसे mount Abu Kilimanjaro, mount sorry mount Kilimanjaro ये अपना कहाँ पर? अफ्रीका में है, और फ्यूजियाम जापान में है। दो उदाहरण अपन इसके ज्वालामुखी वाले भी लिखते हैं, यूरोप में, यूरोप में है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यूरोप। ये दोनों जो है ये कहाँ पर है? यूरोप में।
यूरोप में। वोसजेस और राइन घाटी ये भ्रंशोल्थ के प्रकार है, जबकि ज्वालामुखी के मैं लिख देता हूँ यहाँ पर ज्वालामुखी। और ज्वालामुखी के कौन कौन से हैं देखिए, mount Kilimanjaro, Kilimanjaro, mount Kilimanjaro, mount Kilimanjaro कौन सा वाला है? माउंट किलीमंजारो। ये कहाँ पर है? अपना अफ्रीका में। कहाँ पर है? अफ्रीका, अफ्रीका। और एक और नाम है अपने पास में फ्यूजियाम, जापान, फ्यूजियाम जापान में। ये दोनों ज्वालामुखी पर्वत है। वोसजेस और राइन घाटी ये यूरोप में है। ये कौन से हैं? ब्रंचोल्थ। कौन से हैं? ब्रंचोल्थ। मैं बिंदी नहीं लगी यहाँ पर, ब्रंचोल्थ लिख देता हूँ, ब्रंचोल्थ। और वलित पर्वत वाला अरावली है आपका, अपलेशन है और यूराल पर्वत है। अपलेशन, अरावली और यूराल ये तीनों वलित, वलित पर्वत हैं। तो ये आपके सारे उदाहरण ध्यान रखने हैं कि आपसे अगर पूछ ले कि निम्न में से कौन सा वलित पर्वत नहीं है, तो तीन तो इनमें से दे देगा, एक इन दोनों में से किसी में से दे देगा, है ना। या निम्न में से कौन से भ्रंशोल्थ पर्वत है, है ना, एक ऑप्शन इसका दे दिया, दो उसके दे दिए, एक इसका दे दिया, या दो इसके दे दिए, एक उसका दे दिया, इस प्रकार से चार ऑप्शन बना देगा और आपसे पूछेगा कि कौन सा है, तो आप ये दोनों इसके ये दोनों यहाँ नाम याद रखने, इसके दोनों ये, ये रखने, इसके दोनों ये रखने। ये कौन कौन से? अरावली, अरावली में कौन कौन से? अपलेशन, यूराल पर्वत भारत में अरावली, ये वलित पर्वत श्रृंखला है। जबकि वोसजेस और राइन घाटी ये क्या है? यूरोप में है। जबकि यहाँ पर क्या है? माउंट किलिमंजारो और दूसरा Fujiyama Japan. Mount Kilimanjaro Africa में है, फ्यूजियाम कहाँ पर? जापान। तीन प्रकार के पर्वत हो गए। अब केवल अंतिम बिंदु की बात कर लेता हूँ, इतनी बातें आपको समझ में आ गई होगी, ये नोट्स में लिख लेनी है आपको, ठीक है। इनकी परिभाषा मैंने बताई है आपको, तो परिभाषा तो है आप जो है लिख सकते हो, मैंने जब बोली पीछे करके वीडियो को लिख सकते हो, मैं इसको मिटा देता हूँ। पर्वतों जो है, पर्वत जो है इनके लाभ क्या क्या है, इन लाभों की बात कर लेते हैं। लाभ क्या होते हैं पैसा, पर्वत से हमें क्या लाभ है और पर्वत से हमें क्या मिलता है, पर्वत से क्या लाभ है, पर्वत से क्या मिलता है। पर्वत के पाँच छः सात लाभ है और हमें क्या मिलता है उनकी बात कर लेते हैं। लाभ, पर्वतों के लाभ, पर्वतों के लाभ, ये लो सर, पर्वतों के लाभ। छोटा सा टॉपिक है, बीस एक, बीस तीस मिनट में कल निपट जाएगा ये, अभी लगभग होने को आया है। पर्वत पर्वत की बात कर लें, पर्वतों के लाभ तक सीमित करेंगे, दूसरी बात कल करेंगे। तो पर्वत क्या होते हैं? संग्रह, संग्रहागार होते हैं। पर्वत, पर्वत विभिन्न, पर्वत विभिन्न उपयोगी वस्तुओं के संग्रहागार होते हैं। पर्वत क्या होते हैं? विभिन्न वस्तुओं के संग्रहागार होते हैं। अब संग्रहागार होते हैं तो इनमें क्या क्या होता है? इनमें वनस्पति होती है, इसमें विभिन्न जीव जंतु रहते हैं, वन्य जीव जिनको कहते हैं वो रहते हैं। इनसे हमें ईंधन ईंधन मिलता है, इनसे हमें बहुत सारी चीज़ें प्राप्त होती है। आ, जैसे अपने जड़ी बूटियाँ हैं वो मिलती है हमें, बहुत सारी चीज़ें मिलती है। कौन कौन सी मिलती है आप यहाँ पर ध्यान देना। देखो मैं सीधा बोल देता हूँ, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। सबसे पहली बात कि हिमानियों से नदियों का उद्गम होता है। हिमानी क्या होती थी? जो हमने बात की थी पहले कि पर्वत पर जो जमी हुई नदियाँ होती है उनको क्या कहते हैं? हिमानी कहते हैं। पर्वतों पर जमी हुई नदियाँ हिमानी कहलाती है। और हिमानियों से किसका उद्गम होता है? नदियों का उद्गम होता है। पहला तो ये नदियों का उपयोग अपन सिंचाई में भी करेंगे, हाँ पढ़ने भी में भी करेंगे, पीने के पानी में भी करेंगे, सब जगह करेंगे। तो एक तो ये हो गया, कितना बड़ा उपयोग है इसका। पर्वतों के जल का उपयोग बिजली उत्पादन और सिंचाई में होता है, होता ही है। पर्वतों पर जो जल होता है वो क्योंकि ऊपर से गिरता है, अगर झरने के रूप में गिर रहा है तो बिजली बनाने के लिए पन विद्युत गृह में उसका उपयोग कर सकते हैं अपन, उसमें ऊर्जा होती है, ऊपर से गिरता हुआ पानी होता है उसमें ऊर्जा होती है और उसका अपन बिजली बनाने के लिए उपयोग कर सकते हैं, टरबाइन टरबाइन घुमाकर। सिंचाई में भी करते हैं। विभिन्न प्रकार की वनस्पतियाँ हैं, जीव जंतु अभी मैंने बता दिया आपको। वनों से ईंधन, चारा, आश्रय, आश्रय स्थल, जीव जंतुओं के लिए आश्रय स्थल, हम रहे तो हमारे भी लिए भी आश्रय स्थल है ना। ईंधन मिलता है, लकड़ी वगैरह वो सारी सारी चीज़ें मिलती है, चारा तो मिलता ही है, आश्रय, गोंद, रेजिन आदि इतनी सारी चीज़ें मिलती है, जड़ी बूटियाँ मिलती है, है ना। और पर्वत जो होते हैं घूमने के लिए काम आते हैं, भ्रमण के लिए काम आते हैं, तो कितनी अच्छी बात है। जैसे अपने बारह से लोग जाते हैं कहाँ पर, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने जाते हैं, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस किलोमीटर सॉरी मीटर ऊपर की ओर जाते हैं घूमने के लिए, पर्वत की चढ़ाई करते हैं, है ना। पर्वत खेल कर खेल खेलने के लिए भी काम काम आते हैं, है ना। वो कौन कौन से खेल हैं जैसे paragliding, hang gliding, river skating, है ना, या राफ्टिंग तथा स्काइनिंग आदि आदि जो है गेम खेल सकते हैं। तो इतने सारे उपयोग है। उपयोग से भी आपको स्टेटमेंट में पूछ लेगा, पर्वतों के लाभ है, ये लाभ है, आपको दो तीन स्टेटमेंट दे देगा, फिर कहेगा कौन सा सही है कौन सा गलत है। इस प्रकार से कोई सा भी प्रश्न बन सकता है। तो दोस्तों आज की कक्षा आपको बहुत अच्छी लगी होगी। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आप इनको अच्छे से बना लेना, इनसे एक प्रश्न जरूर आने वाला है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करना है।